हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माई चैनल, मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्ट अमित कुमा सिंग, आज मैं आपको एक वाइल एंड गैस सेक्टर की धाकर कमपनी बताऊंगा, वेल्द किरियेटर स्टॉक बताऊंगा, जो आने वले समय में मल्टी बैगर स्टॉक साबित हो सकता है वाई, जीरो ठेट फ्री कमपनी है, मैं खुद भी इस कमपनी में मन्थली SIP करता हूँ, पिछले 5 सालों से, तो आप लोग भी इस कमपनी में मन्थली SIP कीजिए, लंसम पैसा लगाना चाहते हो वाई, तो लंसम भी पैसा लगा सकते हो, क्वाइटी कमपनी है, नंबर व प्रेश करते हूँ, और आप लोग भी किसी भी कमपनी में प्रेशन बनाने से पहले, एक उसका फांचल कंडीसेन के बारे पता कीजिए गा, कमपनी के धंदे के बारे पता कीजिए गर वाई, उस कमपनी का धन्दा अच्छा है बिजनस मॉडल बढ़िया उनके पोटक्ट अच्छे उनकी सर्वीसेश अच्छे तभी जाके कमपनी अच्छे रिजल्ट पेस करती है और भाईया जब कमपनी लागातार अच्छे रिजल्ट पेस करती है तो ही वाई लॉंक्टर में आपको वै में देख लो भाई 3268 .57 उचुका है तो देख से तो बहुत बढ़ी हास का नेट सेल टानवर है हाफ एरली 2175 से 3216 हो चुका है total income देख लो total income में इसका साँधर है हाफ एरली सितंबर 70 में टोटल इंकम था वो 2218.16 था सितंबर 17 में और सितंबर 90 में देख लो भाई 3342.93 हो चुका है तो देश से तो बहुत बढ़ियास का टोटल इंकम है हाफ एरली तो भाईया मुझे इसका नेट सेल टोटल इंकम हाफ एरली बहुत ही एच्छे दिखाए ज रहे हैं आप खुद भी यहाँ पे देख सकते हूँ अपरेटिंग फ्रॉफिट देख लो भाई अपरेटिंग फ्रॉफिट भी इसका सांदर है हाफ एरली सितंबर 17 में जो अपरेटिंग फ्रॉफिट था वो 508.90 था सितंबर 17 में और सितंबर 19 में देख लो अपरेटिंग फ्रॉफिट भी इसका सांदर है हाफ एरली सितंबर 17 में जो अपरेटिंग फ्रॉफिट था सितंबर 17 में और सितंबर 19 में देख लो भाई 825.46 हो चुका है उधे से तो बहुत बढ़िया इसका एविटा है हाफ एरली 601 से 825 हो चुका है तो भी यह मुझे इसका ऑपरेटिंग फ्रॉफिट एविटा हाफ एरली बहुत ही अच्छे दिखाएते रहे हैं मैं जीतित तारिक फ्रॉफिट वो कमी होगा प्रॉफिट एन लॉस फॉदियर बेशका सांधार है हाफ एरली सितंबर 17 में जी प्रॉफिट एन लॉस फॉर दियर था वो 330.13 था सितंबर 17 में और सितंबर 19 में देख लो भाई 59.34 हो चुका है उधे से तो बहुत बढ़िया इसका profit and loss फो दिया रहे हाफ फेरली 330 से 599 में हो चुका है reported pad देखलो reported pad भी इसका सांधार है हाफ फेरली सितंबर 17 में जो pad था वो 330.13 था सितंबर 17 में और सितंबर 90 में देखलो भई 599.34 हो चुका है तो भीया मुझे इसका half फेरली जर्ड बहुत ही अच्छे दिखाए दे रहे मैं जिती तारीक उफेर्ड और कमी होगा आप लोग ने खूद देखा कहीं से भाई कोई दिक्कत नहीं है अब मैं year to जल्ड देख ले रहा हूँ पहले आप half फेरली जल्ड देख रहे थे भाई तो देखो net sale turnover मार्च 15 में था वो 3680.99 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो भाई 5,664.84 हो चुका है तो देख से तो बहुत थी बढ़ियास का net sale turnover ए year to year भाई 3680 से 5,664 हो चुका है और किसी भी year में कम भी नहीं रहा है जो कि एक बहुत थी अच्छी बात होती है भाई पोजिटिव बात होती है टोटल इंकम देख लो टोटल इंकम इसका सांदर ए year to year भाई मार्च 15 में जो टोटल इंकम था वो 3715.53 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो भाई 5,910.99 हो चुका है और ये भी किसी भी year में कम नहीं रहा है तो भाईया मुझे इसका नेट सेल टोटल इंकम इयर टियर बहुत ही अच्छे दिखाए ज़र है आप खुद भी यहां पे देख सेकते हो भाई ओपरेटिंग फ्रॉफिट देख लो ओपरेटिंग फ्रॉफिट बे इसका सांदर है ये टियर बाईज मार्च 15 में जो ओपरेटिंग फ्रॉफिट था वो 735.04 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो 1256.98 हो चुका है तो देख से तो बहुत बढ़ियास का 256 हो चुका है अविटा देख लो बाई इसका सांधर है year tier wise March 15 में जो अविटा था वो 827.58 था March 15 में और March 19 में देख लो 143.13 हो चुका है तो दिशे से तो बहुत बने आज का अविटा है year tier wise 827 से 1403 हो चुका है तो भाईया मुझे इसका अबरेटिंग फ्रॉफिट एविट्टा ये टियर बहुत ही अच्छे दिखा ज़र है मैं चीतित तारीक उफेंड हो कमी होगा ऐसी फाइनसल फाइनस वाली कंपनी को अपने फॉट्फोलियो में जगा देते हो बाई तो आपका पैसा बने गई तो इस कंपनी को फॉट्फोल एन लॉस फॉर दिया था वो 437.73 था मार्च 15 में और मार्च 19 में देख लो बाई 786.67 हो चुका है विदे से तो बहुत बढ़ी आज का फ्रॉफिट एन लॉस फॉर दिया रहे ये टियर बाई चार्सो सैंती से सास्सो चैसी हो चुका है रिपोटेट पाड देख लो बाई रिपोटेट पैड भी इसका सांधार ये टियर बाईच मार्च 15 में पैड था वो 437.73 था मार्च 15 में और मार्च 19 में देख लो 786.67 हो चुका है तो भीया मुझे इसका ये टिजल बहुत ही अच्छे दिखाएत रहे तो आप सभी लोग इस कंपनी में दिल खोल के पैसा ल इस कंपनी का भई जो बिजनस है वो गैस डिस्टिबिशन का बिजनस है दो सरकारी कंपनी है भई इसके परमोटर है गेल और बीपी सियल तो भईया कभी भी इस कंपनी में परमोटर का कोई जंजट होने वाला नहीं है तो आप लोग इस कंपनी में पैसा लगाईए दिल ख ऑघ्यकु सी 50 से 60 पर्सें तेर्टे में सकते हैं Αीरली तो पैसा लगाई और लाउग्टरम के लिए पैसा लगाई यह यह सब दो लॉट्रम अलब बिजनसे पी एईन्जी का बिजनस वह लॉन्गroots न्हाफ सी बिजनसे बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि कि मुझे आड़ा गयास है तो देखो भाई आडानी गयास गुजराद गयास यह सब कंपनी भाई आपको उतना रिटन बना के नहीं देगा लेकिन आईजियल आपको जादा रिटन बना के दी सेता है लॉंग टर्म में और यह क्वाइटी भी कंपनी है और दो सरकारी कंपनी भाई इसके जॉइन करना चाहते हैं तो टेलिग्राम भी जॉइन कर सकते हैं मैं कोशिस करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा पोटफोलिय बना के देने का कॉंट्रेट कीजिए मुझसे पेड़ सर्विस चाहिए तो IGL अब तक किस टाइस झाट बना के दे चुका है वह मैं आपको दिखाएता हूँ तो देखो भाई ये कंपनी पिछले 10 साल में बहुत अच्छा टर पना के दिया है wealth create करके दिया है और भाईया आगे return बना के देगा तो देखो 10 साल में टाना है वो 991.88% है दस साल में sensor को डाना है वो 138.82% है तीन साल में देख लो भई तीन साल में आईजेल ने पहुत ही अच्छा turn बना के दिया है दिख सकते हूँ 140.50% आने sensor कोड़ाना 59.22% आने one year में देख लो भई one year में 63.32% आने sensor कोड़ाना 16.89% आने year to date में देख लो year to date में 61.48% आने sensor कोड़ाना 14.95% आने one month में देख लो भई one week में minus 0.28% आने sensor कोड़ाना 0.26% आने one day में देख लो भई one day में minus 0.45% आने sensor कोड़ाना minus 0.44% आने तो भई या आप लोगने फॉर्फोलियो में आईजेल को जगतो क्वालिटी कंपनी है नंबर वन कंपनी है zero debt free कंपनी है मैं खुद भी इस कंपनी भाई पिछले 5 सालों से SIP कर रहा हूँ तो आप लोग पैसा लगाईए बढ़िया कंपनी है पैसा लगाते हुआ न तो आपका पैसा बने गई कोशिस कीचे क्वालिटी कंपनी पैसा लगाने का आलतू-फालतू कंपनी भाई पैसा लगाए कोई फायदा नहीं है यह कंपनी आपको आने वाली आराम से 50-60-70% रिटन बनाके दे सकता है आईजिल का अब मैं आपको सेर होल्डिंग पैटरन दिखा दे रहा हूँ तो देखो पर मोटर के पाद जो होल्डिंग है और 45% का ओल्डिंग है इसमें से भाई बीपी सिल का जो होल्डिंग है और गेल का भी 22.5% होल्डिंग है दोनों को प्लस करोगे तो 45% हो जाएगा मिचल फंड के पाद जो होल्डिंग है आईजिल में 7.13% होल्डिंग है इंसरेंस कंपनी के पाद जो होल्डिंग है आईजिल में 8.69% होल्डिंग है अधर डे पर जो होल्डिंग है आईजिल में 5.06% होल्डिंग है नौन इस इंवेस्टर के पाद जो होल्डिंग है जिल में 5% कॉल्डिंग है, एक बाद है बताना चाहता हूँ आज से 5-6 साल पहले जब मैं इस कम्पनी का सेर होल्डिंग पैटर्न देखा था वाई, तो उस समय ना तो FIS पैसा लगाये थे, पैसा नहीं लगाये थे, इंस्रेंस कंपनी वाले पैसा नहीं लगाये थे, लेकिन आज देख लो FIS, मुचल फंड, इंस्रेंस सभी ने पैसा लगाके रखे हैं, तो आप लोग भी पैसा लगाये बढ़िया कंपनी है, कॉईटी कंपनी है, इसलिए मैं इस कंपनी में खुद भी मन्तली SIP कर रहा हूँ, पिछले 5 सालों से, वेल इसले मैं आपको दिखाते रहा हूँ, आइजिल का, पी रेस्यों है, आइजिल का और 29.52 का पी रेस्यों है, प्राइस्टों बोग वैल वैल एजिल का 6.67 का प्राइस्टों बोग वैल वै डिवन इल देखलो भी पहुत ही बढ़िया आईजिल का 0.56 percent का डिवन इल है, ROC लेटे देख सकते हो भी 47.01 percent का है जोकी फ्रेंड पहुत ही बढ़िया है, 47% का भई ROC पहुत ही अच्छा माना जाता है ROE देख लो 22.60% का है तो भईया मुझे इसका डिवन एल ROC, ROE पहुत ही अच्छा दिखाए ज़रहे आप खुद भी यहाँ पे देख सकते हूँ VALUTION देख लो भई वेरी EXPENSIVE बता रहा है IGL का attractive जो price होगा वो 1955 से 159 के बीच attractive price होगा जो की कभी भी नहीं आने वाला है quality मैं आपको दिखाएता हूँ IGL का good बता रहा है बई sales growth जो 5 year का है IGL का 10.54% का है private growth जो 5 year का 13.36% का है यहाँ पे भी आप देख सकते हो IGL ने अब तक कि start return बना के दिया है तो देखो 10 हल में 10 है वो 990% है पांच साल में 367% है तीन साल में 140% है वन यर में 63% है यह टुडेट में 61% है वन मन्त में 6% है तो देख से तो यह company लगाता return बना के दे रहे हैं तो आप लोग इस company पैसा लगाई है quality company है नमबर 1 company है जीरो debt free company है इस company भाई आपका capital भी safe रहेगा मैं खुद भी इस company मंतली S.I.P. करता हूँ तो आप लोग भी S.I.P. कीजिए बढ़ियां company में अगर आप S.I.P. करते वाई तो आपका पैसा बने गई आलतु-फालतु company पैसा लगा के कोई फ्यादा नहीं है कोशिस करो quality company में पैसा लगाने का जितना समय आप आलतु-फालतु company बरबात करते हो उससे अच्छा है कि आप quality company काई share खरीदो IGL का 52B खाई है वो 438 रुपया 55 पैसा 52B किलो है 257 रुपया 50 पैसा IGL का market cap देख लो भाई 30,000 कोड का market cap है आने विसे हैं फ्रेंड इस company का market cap 50,000 कोड का भी होगा 1,000,000 कोड का भी होगा 2,000,000 कोड का भी होगा 3,000,000 कोड का भी होगा तो आप लोग अभी से पैसा लगा कर रखिए quality company है zero debt free company है IGL का P जो है वो 29.49 का P पी है industry जो पी है वो 41.96 का तो industry P का मुकाबले IGL का P कम है book value जो है IGL का 59 का book value है earning price है देख लो 14.61 का earning price है dividend yield देख सकते हो भाई बहुत ही बढ़िया है 0.56% का dividend yield है face value 2 का है तो भाई या आप लोग कुनी portfolio में IGL को जगा दो quality company है number one company है आने वोले समय में ये company nifty 50 का भी हिस्सा हो सकता है तो खरीद के भूल जाए मैं खुद भी इस company भाई पिछले 5 सालों से SIP कर रहा हूँ तो आप लोग भी इस company में SIP कीजे लंसम पैसा लगाना चाहते हो तो लंसम भी पैसा लगा सकते हो quality company का भाई share खरीद हो गए ना तो आपका पैसा बने गई लेकिन आप लोग quality company भाई पैसा लगाना ही नहीं चाहते हो कोशिश कीजिए quality company भाई पैसा लगाने का आलतू फालतू company भाई पैसा लगा के कोई फैदा नहीं है अगर फिट मेरी वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करना share करना, subscribe करना पहले सर में चैनल को subscribe का wealth button प्रेस नहीं करें वई तो मेरी वीडियो को notification आपको नि मिल पाएगा आप लोग quality company भाई पैसा लगाए तभी चाहते हैं आप long term में wealth create कर सकते हैं धन्यवाद